तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए 2nd semester के प्राचीन इतिहास के most important question and answer के बारे में। जिन भी स्टूडेंट की आने वाले दिनों में परीक्षा लगी है उनको वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं जो कि आपके एग्जाम में आने की 99% उम्मीद है। तो बिना देरी किए वीडियो को हम शुरू करते हैं और ध्यान से सुन लीजिए। आपका बीए 1st year है, सेमेस्टर आपका सेकेंड है, सब्जेक्ट आपका ancient history यानी कि प्राचीन इतिहास है और सारे क्वेश्चन आप सभी के सब्जेक्टिव हैं यानी कि रिटर्न वाले एग्जाम जो होगा उसी के आधार पे, ठीक है। क्वेश्चन भी है और उसका उत्तर भी है, ठीक है। और सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण मैंने छांट के आप सभी के लिए तैयार किया है। जैसे कि आपकी परीक्षा में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि महाकाव्य से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा महाकाव्य की परिभाषा महाकाव्य के बारे में लिखेंगे तो आपको इस प्रकार लिखना है महाकाव्य के बारे में कि जिसमें सर्गों का निबंधन हो वह महाकाव्य कहलाता है। यानी कि कई सारे सर्ग होते हैं, ठीक है, और उन सर्गों का निबंधन होता है, उन सर्गों में अलग-अलग स्टेप बाय स्टेप चीज़ों का वर्णन किया जाता है और बताया जाता है, उसी प्रोसेस को हम महाकाव्य कहते हैं, ठीक है। महाकाव्य में देवता या सदृश क्षत्रिय जिसमें धीरोत, ठीक है, धीरो दत्तवादी गुण हो, नायक होता है। कहीं एक वंश के अनेक सत्कुलीन भूप भी नायक होते हैं। श्रृंगार, वीर और शांत में से कोई एक रस अंगी होता है तथा अन्य सभी रस अंग रूप होते हैं, उसको हम महाकाव्य भी कहेंगे। और महाकाव्य में आप लोगों को मालूम है कि इसका वर्णन जो सर्गों के माध्यम से किया जाता है और सर्ग में बहुत सारे पात्र होते हैं, जैसे कि नायक होता है, नायिका होती है, और भी बहुत सारे पात्र होते हैं, ठीक है। राजा होता है, मंत्री होते हैं, इस तरह के बहुत सारे पात्र होते हैं, ठीक है। उन्हीं, ठीक है, उसी के अंतर्गत इन चीज़ों का वर्णन किया जाता है सर्गों के अंतर्गत, ठीक है, जो सर्ग होते हैं। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे, ठीक है। और कुल मिला के महाकाव्य से जुड़ा क्वेश्चन आएगा आपकी परीक्षा में। हो सकता है कि महाकाव्य आ जाए कि महाकाव्य कौन-कौन से होते हैं, महाकाव्य के नाम बताइए, तो वहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन बहुत ही मैंडेटरी है, ये क्वेश्चन प्राचीन इतिहास में फंस चुका है कि पांच महाकाव्य कौन से हैं प्राचीन इतिहास में, ठीक है। तो पांच महाकाव्य कौन से हैं प्राचीन इतिहास में, ध्यान रखेंगे। पहला है रघुवंश, दूसरा है कुमार संभव, तीसरा है किरातार्जुनीयम और चौथा आपका है शिशुपालवध और पांचवा है निषध चरित। इनको हम पंच महाकाव्य भी कहते हैं, इस बात को नोट कर लीजिए, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी कई बार आ चुका है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महाकाव्य कितने प्रकार के होते हैं, तो सेम टू सेम वैसे ही यहाँ पर उसका भी उत्तर है, ठीक है, आप लोग तैयार कर लेंगे, ठीक है, पंच महाकाव्य। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय इतिहास क्या है, यानी कि पहले का जो आज से 200-400 साल पहले का जो हमारा भारत था उसके बारे में आपको बताना है, यानी कि प्राचीन मतलब पुराने भारत के बारे में। तो उत्तर लिखेंगे कि प्राचीन भारत ठीक है, प्रागैतिहासिक, ठीक है, प्रागैतिहासिक काल से लेकर मध्यकालीन भारत की शुरुआत तक का भारतीय उपमहाद्वीप है, जो आमतौर पर पाँच, ठीक है, पाँचवीं ईस्वी के आसपास गुप्त साम्राज्य के अंत तक माना जाता है, जब यह शब्द अभी भी उपयोग किया जाता है। यानी कि जो आप लोग प्राचीन या फिर ठीक है, प्राचीन इतिहास बोलते हैं या फिर प्राचीन हिस्ट्री, ठीक है, एनिशिएंट हिस्ट्री बोलते हैं जिसको, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, हमारा जो प्राचीन भारत है ये प्रागैतिहासिक काल से लेकर मध्यकालीन भारत की शुरुआत तक का भारतीय उपमहाद्वीप है, ठीक है। इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे और उसके बाद लिख देंगे कि जो आमतौर पर पाँच सौ ही, ठीक है, ईस्वी के आसपास गुप्त साम्राज्य के अंत तक माना जाता है। इस प्रकार परिचय लिख देंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भैया प्राचीन भारतीय इतिहास कब शुरू हुआ, प्राचीन भारतीय इतिहास की शुरुआत कब से हुई? तो इसकी कोई एक मतलब एक शब्दों में पुष्टि नहीं हुई है। सभी लोगों के मत, बहुत सारे विद्वान हैं, बहुत सारे हमारे ठीक है, हिस्टोरिकल लोग हैं, उनके अलग-अलग मतभेद भी हैं, लेकिन एक पुष्टि मिली है जिस प्रकार आप लिख सकते हो उत्तर कि भारत का इतिहास कई सहस्र, ठीक है, वर्ष पुराना माना जाता है, मतलब कि काफ़ी सा काफ़ी ज़्यादा समय पहले की बात आ, कही जाती है कि कई सालों पहले इसका इतिहास है या फिर इसकी जो शुरुआत है वो मानी जाती है। करीब करीब बताया जा रहा पैंसठ हज़ार साल वर्ष, ठीक है, या फिर पैंसठ हज़ार साल पहले पहले आधुनिक मनुष्य या होमो सेपियंस अफ्रीका से भारतीय उपमहाद्वीप में पहुँचे थे। ध्यान से सुनेंगे, भारत में जो मनुष्य आए वो कैसे, क्या मामला हुआ, यहाँ पर आपको स्पष्ट किया गया है, ठीक है। भारत का इतिहास कई वर्षों पुराना है, करीब करीब पैंसठ हज़ार वर्ष पहले आधुनिक मनुष्य यानी कि जो आज का मनुष्य है, ठीक है, इसको आप लोग, इसका वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होता है, ठीक है। किसका वैज्ञानिक नाम? मनुष्य का यानी मानव का होमोसेपियंस बोला जाता है वैज्ञानिक नेम, ठीक है। तो इसकी जो शुरुआत है या फिर आधुनिक मनुष्य जो भारत में आया था, ठीक है, शुरुआती तौर पे अफ्रीका से आए थे। कहाँ से आए थे? अफ्रीका से भारतीय उपमहाद्वीप में पहुँचे थे, जहाँ वे पहले विकसित हुए। सबसे पुराना ज्ञात आधुनिक मानव आज से लगभग 30 वर्ष पहले दक्षिण एशिया में रहता था। इस बात को ध्यान रखेंगे, कहाँ पर रहता था? इससे पहले जो आधुनिक मनुष्य आज का है, ये पहले जब मनुष्य हो, जो शुरुआत हुई थी इंसानों की, तो ये क्या था? ये दक्षिण एशिया में रहते थे लोग, ठीक है। हमारे बहुत सारे, मतलब हमारे पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज, मतलब बहुत साल, तीस वर्ष पहले, ठीक है, तीस हज़ार वर्ष पहले, सॉरी, तीस हज़ार वर्ष पहले दक्षिण एशिया में रहते थे मानव, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे इसका इतिहास विकसित होते गया।
बस इतना पर्चा लिख देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हो सकता है अभिलेख बताइए, अभिलेख के प्रकार बताइए, अभिलेख किसे कहते हैं। ऐसे विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन अभिलेख से जुड़े क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। ऐसी कोई परीक्षा तक छूटी नहीं जिसमें अभिलेख से जुड़े क्वेश्चन ना आया हो प्राचीन इतिहास में। तो आपको लिखना है कि अभिलेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए गए पाठन सामग्री को कहते हैं। चलिए एग्जाम्पल के रूप में देख लीजिए, ठीक है। ये क्या है? ये कठोर चीज़ है, ये फिर कह सकते हैं कठोर क्या है, पत्थर है। इन, इन पे क्या देखिए, थोड़ा थोड़ा आपको दिख रहा होगा इसमें लिखा है, ठीक है। तो इन्हीं चीज़ों पे, यानी कि जो कठोर चीज़ें हैं, जो पत्थर हैं, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कठोर हैं, स्ट्रोंग है, उस पे जो चीज़ लिखी जाती थी पहले, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, अभिलेख कहेंगे, ठीक है। अभिलेख पत्थर अथवा, अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत जो कठोर चीज़ें होती हैं उस पर उत्कीर्ण किए जाते थे, ठीक है, जो बाद में लोग उनको पढ़ते थे, पाठन सामग्री जिनको आप लोग बोलते हैं, ठीक है। और प्राचीन काल में इसका उपयोग हो रहा है, पुराने समय में इसका उपयोग बहुत होता था। जैसे कि आजकल कोई चीज़ बोर्ड में लिख दी जाती, कोई चीज़ नोटबुक में लिख दी जाती, वैसे ही पहले पत्थरों में और जो कठोर चीज़ें थी, जो स्ट्रॉन्ग चीज़ें थी, उसमें लिखा जाता था ताकि वहाँ के लोग उसको पढ़ सके, समझ सके और उस नियम कानून को फॉलो कर सके, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है, प्राचीन काल में इसका उपयोग हो रहा है। शासक इसके द्वारा अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते हैं ताकि लोग उन्हें देख, आ, देख सके, एवं पढ़ सके और पालन कर सके। आधुनिक युग में भी इसका उपयोग हो रहा है, यानी कि आज के समय भी हो रहा है, लेकिन दूसरे माध्यम से हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये अभिलेख शब्द प्राचीन इतिहास से संबंधित है, जिस पे पत्थरों पे कुछ लिखा जाता था, कठोर चीज़ों पे लिखा जाता था, ताकि उस लोग को पढ़ सके, समझ सके, पालन कर सके नियम कानून को, ठीक है। यही होता है अभिलेख, ठीक है, समझ में आ गया। अब क्वेश्चन स्मारक के बारे में। स्मारक भी एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस भी क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर लिखेंगे। स्मारक एक ऐसा स-, एक ऐसी संरचना है जो या तो विशेषता किसी व्यक्ति या महत्वपूर्ण घ-, घटना की स्मृति में बनाई गई है, या किसी सामाजिक, अ, तबके के लिए उसके अतीत की स्मृति के रूप में महत्वपूर्ण बन गई है। जैसे कि आप लोग देखते नहीं, कहीं कहीं पर, अ, चौराहे पे आपने गोल चक्कर में देखा होगा कि महारा, महाराणा प्रताप जी, अ, घोड़े पर सवार होकर उनकी स्मारक बना गए, उनकी मूर्ति बना गई, रानी लक्ष्मीबाई की बना दी गई है। और आपने, ठीक है, लाल किला देखा होगा, आपने कुतुब मीनार देखा होगा। इसी तरह बहुत सारी जो हिस्टोरिकल चीज़ें हैं तो आपने देखा होगा, उसको स्मारक के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं यादगार रहे, लोगों को उसके बारे में जानकारी रहे, इसलिए ये सब चीज़ें बनाई जाती हैं। और स्मारक के जो उदाहरण है, स्मारक किसे कहते हैं, तो स्मारक यही सब है, देख लीजिए, इस पे महाराणा प्रताप घोड़े पे सवार है और ये देखिए ये आपका इंडिया गेट है, ठीक है। तो ये सब क्या चीज़ है, ये स्मारक ही तो है, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है, ऐसी संरचना जो विशेषता किसी व्यक्ति या महत्वपूर्ण जो घटना घटती है उसकी स्मृति में मनाई जाती है, उसके याद में बनाई जाती है, ठीक है। उसको हम क्या कहेंगे, स्मारक कहेंगे। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा ग्रहवर्मन कौन था, ठीक है, कौन? ग्रहवर्मन कौन था? तो ग्रहवर्मन बहुत ही बड़ा शासक और राजा था और इससे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा परिचय। तो ग्रहवर्मन जो है वो सातवीं, ठीक है, शताब्दी के शुरुआत में कन्नौज का एक राजा था। कहाँ का राजा था? कन्नौज का राजा था, ठीक है, सातवीं शताब्दी की शुरुआत से, ठीक है, शुरुआत में वह मौ, ठीक है, मौखरी वंश से ए से आए और अपने पिता अवंती वर्मन के उत्तराधिकार बने, ठीक है, यानी कि वो मौखरी वंश से आए थे और अपने पिता के ठीक है, अनंती वर्मन के उत्तराधिकार बने थे, ठीक है। और ग्रहवर्मन ने थानेसर के शासक प्रभाकर वर्धन की बेटी राज्यश्री से शादी की। ऐसा प्रतीत होता है कि वह विवाह मालवों के राजा के विरुद्ध दो राजवंशों का गठबंधन था, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे तो आप इस पर यह जरूर ध्यान रखेंगे जो ग्रहवर्मन है वो कन्नौज का राजा था और जो कि अपने पिता, ठीक है, अवंती वर्मन के उत्तराधिकार में वो राजा बना था, ठीक है, जो कि वो मौखरी वंश से आया था, ठीक है। और उसने विवाह किया था, किससे विवाह किया था? ग्रहवर्मन ने थानेसर के शासक प्रभाकर वर्धन जो थे उनकी बेटी से, राज्यश्री जिनका नाम था, उनसे विवाह किया था ग्रहवर्मन। इस प्रकार बेसिक परिचय तैयार कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपने एक नाम सुना होगा काचगुप्त, ठीक है, और गुप्त वंश का शासक था, ठीक है। जो काचगुप्त था वो गुप्त वंश का शासक था, यानी कि गुप्त वंश का राजा था, जिसका नाम कुछ स्वर्ण मुद्राओं पर खुदा मिलता है। इन मुद्राओं पर सामने बाएं हाथ में चक्रध्वज लिए खड़े राजा की आकृति मिलती है। उसके बाएं हाथ के नीचे गुप्तकालीन ब्राह्मी लिपि में राजा का नाम काच लिखा रहता है। कहने का मतलब है जो काच एक काच जो गुप्त था, ठीक है, एक इंसान ही था ये भी, ठीक है, और काच जो गुप्त था ये गुप्त वंश का, काच गुप्त वंश का शासक था, यानी कि राजा था। और उसकी जो छवि है, उसकी जो फोटो है वो मुद्राओं पर मिलती थी, ठीक है, मुद्राओं पर वर्णन किया गया है। जैसे कि आज आप लोग गांधी जी के, ठीक है, मतलब कि जो हमारी मुद्राएं हैं उसमें गांधी जी की फ़ोटो आपको देखने को मिलती है, उसी तरह इसकी जो फ़ोटो है वो जो सिक्के चलते थे स्वर्ण मुद्राएं यानी कि सोने की मुद्राएं, उस पर इसकी फ़ोटो छपी रहती थी, ठीक है। इसका मतलब यही है, हालांकि क्वेश्चन आता बहुत कम आता है, ठीक है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार के बेसिक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। फिलहाल ज़्यादा क्वेश्चन वीडियो में नहीं कवर करेंगे क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो और आपको थोड़े-थोड़े क्वेश्चन करके हम तैयारी कराएंगे। बाकी और भी बहुत सारे क्वेश्चन है, वह धीरे-धीरे तैयारी कराएंगे ताकि आपकी एग्जाम की तैयारी भी हो जाए और आपको बोरिंग भी फील ना हो, ठीक है, बोरिंग भी आपको ना फील हो। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। अगर कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछ सकते हैं और आपका अपना चैनल success2u है तो अभी सर अभी के सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि अन्य वीडियो का भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। और कोई भी वीडियो देखिए, कोई भी क्वेश्चन को तैयार करिए, किसी भी उत्तर को तैयार करिए, तो कम से कम वीडियो को दो से तीन बार ज़रूर देखें, क्योंकि एक बार के वीडियो के देखने से आपको समझ में नहीं आएगा। ये मैं फिर से बोल रहा हूँ, दो बार तीन बार देखेंगे तो आपको ज़रूर आपके दिमाग में बस जाएंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर समझ में आ जाएंगे। ओके, धन्यवाद, जय हिंद।